आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि वाले जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है। मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। पारिवारिक स्थिति आपकी शानदार होगी। परिवार में अगर कोई भी कार्य आपने तय कर रखा कि करना है, वह कार्य संपन्न होगा। पिता का सुख मिलेगा, यदि राज सत्ता से लाभ मिलेगा, राजनीतिक लाभ मिलेगा। यदि आपने नौकरी के लिए कोई एफर्ट किया तो उसमें सफलता मिलेगी और पहले से अगर नौकरी करें तो उसमें पदोन्नति की संभावना बन रही है, साथ ही साथ स्थानांतरण की भी संभावना बन रही है। सुख के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी, समृद्धि बढ़ेगा, ऐश्वर्य बढ़ेगा। भूमि भवन खरीदने का योग बन रहा है, माली हालत अच्छी होगी। उपाय क्या करना है? लाल रंग का वस्त्र धारण करें और बंदरों को केला खिलाना न भूलें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ। अब आइए हम बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज आपके इनकम में इजाफा होगा। आय के अनेक प्रकार के संसाधनों का स्रोत प्राप्त होगा। लेखन कार्य से धन मिलेगा और प्रगति होगी और आपके चतुर्दिक सफलता मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। कोई भी बड़ा कार्य करते हैं तो बड़ों की सलाह लेकर के ही करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। आपके कार्य क्षेत्र में परिवर्तन होगा और जो नौकरी में है तो पदोन्नत होने की संभावना बन रही है। दूर देश की यात्रा बन रही है। भूमि भवन खरीदने का योग बन रहा है। कृषि योग भूमि खरीद सकते हैं। राजनीतिक लाभ मिलेगा। यदि शिक्षा के क्षेत्र में आपको एफर्ट करते हैं तो उसमें बड़ी सफलता मिलेगी। आयात निर्यात से धन मिलेगा। सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट के क्षेत्र में अगर आयात निर्यात करते हैं तो आपके लिए काफ़ी लाभप्रद रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है? अपनी वाणी पर सुधार करें और जो बात आपको खराब लगती है वह दूसरों के साथ न करें और आचरण पर विशेष ध्यान रखें। उपाय क्या करना है? दूध से बनी मिठाई अगर आप खा करके घर से निकलते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा और सफ़ेद रंग का वस्त्र धारण करें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है स्काई कलर और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, अगर आज आप किसी प्रकार का निवेश करते हैं तो उसके लिए आज का दिन आपके लिए अच्छा है। कोई बड़े पैमाने पर जो आपका चिर प्रतीक्षित योजना है वह संपन्न होगा और आपकी योजनाओं से बड़ा लाभ मिलेगा। आपकी कार्य क्षमता में वृद्धि होगी, इफिशियंसी बढ़ेगी। अगर आप कंसंट्रेट होकर किसी भी कार्य को करते हैं तो उसमें बड़ी सफलता मिलेगी, आपका मान सम्मान बढ़ेगा, साहित्य के क्षेत्र से लाभ मिलेगा, आप पुरस्कृत हो सकते हैं। थोड़ा सा चोट चपेट लग सकता है तो गाड़ी तेज गति की चलाने से परहेज करें। कृषि भूमि खरीद सकते हैं। बच्चों की टेरिटरी में दखल अंदाजी न करें। पत्नी को नौकरी मिलेगी। दाम्पत्य जीवन बहुत ही अच्छा होगा। यदि आपके घर में कोई बुजुर्ग व्यक्ति है तो उसके स्वास्थ्य में सुधार होगा। न्यायालय में अगर कोई भी वाद विवाद चल रहा हो तो आपके पक्ष में होगा। सावधानी क्या बरतनी है? अपने वाणी पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है? भगवान श्री गणेश जी की आराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की।
जो कर्क राशि के जातक हैं, आज आपके कार्य क्षेत्र में बड़ा बदलाव हो सकता है, परिवर्तन होने की संभावना बन रही है। राजनीतिक लाभ मिलेगा, माता पिता का सुख मिलेगा। जो आप योजनाएं बनाएंगे वह कार्य रूप में परिणत हो सकता है, उसकी प्रबल संभावना बन रही है और आपकी योजनाएं सफल होंगी और कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों में बड़ी सफलता मिलेगी। विदेश गमन का भी योग बन रहा है। आर्थिक स्थिति सशक्त होगी, चतुर्थिक लाभ से मन प्रसन्न रहेगा। धार्मिक आयोजनों में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेंगे और आपके धन की स्थिति थोड़ी सी खर्च के लिए ज़्यादा हो सकता है, जिससे आपके आय में बजट में गड़बड़ हो सकता है। माता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता हो सकती है। कोई नया मेहमान आएगा घर में, उसकी प्रबल संभावना बन रही है। अगर आपके घर में कोई भाई या बहन अविवाहित है तो उसके विवाह होने की संभावना बन रही है। शेयर और ट्रेडिंग में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद हो सकता है। सावधानी क्या बरतनी है, किसी को भी अपने ऊपर हावी न होने दें। उपाय क्या करना है, भगवान भोलेनाथ की आराधना करें और उनको दूध, दही, गुड़ और शहद अर्पित करें। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए शुभ समाचार लेके आएगा। आलस्य का परित्याग करिए, आज आपको प्रगति के अवसर मिलेंगे, अवसर का लाभ उठाइए। आलस्य का परित्याग करिए, कोई चीज कल पर न टालिए। संततियों का लाभ मिलेगा, संतान के टेरिटरी में दखल अंदाजी न करें, उनके ऊपर पैनी नजर रखें। सामाजिक प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, घर बनाने का प्रबल योग बन रहा है, भूमि भवन खरीद सकते हैं, आयात निर्यात होने की संभावना बन रही है। समुद्र के किनारे या समुद्र पार आज आपका भाग्योदय हो सकता है, उसकी प्रबल संभावना बन रही है। माता पिता से रिश्ते अच्छे होंगे। बहुत ऐसे रिश्ते हैं जो बहुत दिन से खराब चला रहा है, उस रिश्तों में कड़वाहट दूर होगा। षड्यंत्रकारी विफल होंगे। सावधानी क्या बरतनी है, अपने खान पान पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, लाल वस्त्र का दान करें, ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जप करें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपका मान सम्मान बढ़ेगा, पद प्रतिष्ठा बढ़ोतरी होगी, साहित्य के क्षेत्र से लाभ मिलेगा, लेखन कार्य के क्षेत्र में काफी नाम होगा, आय के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी, भूमि भवन खरीदने का अवसर मिलेगा, जमीन खरीद सकते हैं, कृषि भूमि खरीद सकते हैं, परिजनों के साथ यात्रा का लाभ होगा, तीर्थाटन देशाटन होने की संभावना बन रही है। कुछ गुप्त शत्रुओं की संख्या में वृद्धि हो सकती है। सेहत को लेकर चिंता हो सकती है, सेहत पर विशेष ध्यान दें। सावधानी क्या बरतें, अपनी योजनाओं को गुप्त रखें। उपाय क्या करना, हरा चारा गाय को खिलाना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक छह, शुभ रंग हरा, लक मीटर आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक आज आपको एकेडमिक लाभ मिलेगा, प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलेगी। यदि आप भारतीय प्रशासनिक सेवा की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। पत्नी का सुख मिलेगा, भाग्य से सारा कार्य संपन्न होगा, भाग्य अनुकूलता लिए हुए है, प्रॉपर्टी खरीदने का अवसर मिलेगा, समय आपके लिए अनुकूल है और किसी भी प्रकार से मन को विचलित न होने दें। मन की उद्विग्नता पर नियंत्रण करें और जब आप एकांत में बैठते हैं तो सेल्फ रिव्यू करिए। कुछ नेगेटिव थाट उसको दिल दिमाग से हटा दीजिए। किसी प्रकार की इल्यूजन और कंफ्यूजन मन में न पालें। सावधानी क्या बरतनी है, वाणी पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। उपाय क्या करना है, दूध से बनी मिठाई दान करें और सफ़ेद वस्तु का दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपका भाग्य आपके लिए बहुत ही शानदार है। बहुत सारे क्षेत्रों में लाभ मिलेगा, मान सम्मान बढ़ेगा। घर परिवार में थोड़ा सा माता पिता या भाई बंधु से मनमुटाव हो सकता है। विभिन्न प्रकार के क्षेत्र से धन लाभ मिलेगा। अकारण मन चिंतित हो सकता है। आज आपको ध्यान रखना है कि आपका चूंकि बात बहुत कड़वा बोलते हैं और आपको बात बर्दाश्त नहीं होती, एग्रेशन में रहते हैं। एग्रेशन में होने के नाते आज आपके अपने ही लोग आपसे रूठे हुए नजर आते हैं। आप अपने को बीच में पराये जैसे महसूस करते हैं। उसके पीछे कारण है कि आपकी भाषा वाणी ठीक नहीं है। तो ध्यान रखना है कि जो बात आपको अप्रिय लगे उस तरह की भाषा का प्रयोग दूसरों के साथ नहीं करना है और जो अपने लोग हैं उनके साथ व्यवहार अच्छा रखें तो आप लोकप्रिय हो सकते हैं। सावधानी का व्रत नहीं है। मधुर भाषा का प्रयोग करना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना, गरीबों को भोजन करावें, वस्त्र दान करें और बंदर को गुड़ और चना जरूर खिलावें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। आपको ध्यान रखने का बहुत सेंसिटिव है। छोटी-छोटी बात को लेकर आप बुरा मान जाते हैं, जिससे आपका आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति प्रभावित होता है, तो इससे बचना है। आज आपका समाज में प्रतिष्ठा बढ़ेगी, मान सम्मान बढ़ेगा, आपकी राजनीतिक स्थिति अच्छी होगी। शिक्षा के क्षेत्र में चतुर्दिक लाभ होगा। आर्थिक, आर्थिक क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। अधिक खर्च होने से मन चिंतित हो सकता है, तो चिंतित होने की जरूरत नहीं, अपने इनकम के जरिया को बढ़ा लें। विरोधी परास्त होंगे, सावधानी क्या व्रत नहीं है। कड़वा बोलने से परहेज करें। उपाय क्या करना, अपने वजन के बराबर चारा गौशाला में दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। पीली वस्तु का दान करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, अकारण आज आपको गुस्सा आएगा, मन खिन्न रहेगा, मन में थोड़ा सा उदासी रहेगी। न्यायालय में अगर कोई भी वाद विवाद चल रहा होगा तो उसमें आपको विजयश्री मिलेगी। पिता से लाभ मिलेगा। शासन सत्ता में आज आपका पकड़ मजबूत होगा। किसी अज्ञात व्यक्ति के द्वारा लाभ मिलेगा। राजनीतिक लाभ मिलने की संभावना बन रही है। अचानक मन आपके किसी कार्य को लेकर के उद्विग्न हो सकता है। तेज गति की गाड़ी नहीं चलानी है। Construction, mines, real estate, property से लाभ मिलेगा और यदि आप कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करते हैं तो उसके लिए फायदेमंद रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, पॉजिटिव सोच रखने की जरूरत है। उपाय क्या करना है, चिड़ियों को दाना खिलावें और काला छाता दान करने की जरूरत है। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि वाले जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है।
और जो प्रतिकूलता है वो अपने बौद्धिक क्षमता के बल पर उसको अनुकूलता में बदल लेंगे। सोच समझ करके नए कार्य की शुरुआत करें। किसी स्ट्रेंजर से कोई भी लेन देन करने से बचें। रोग और शत्रु परास्त होंगे। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन महत्वपूर्ण है। परिश्रम करने से आपको धन लाभ मिलेगा। देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। किसी महिला मित्र के द्वारा आप आगे बढ़ेंगे, उसका सहयोग मिलेगा। विदेश जाने का अवसर मिलेगा। यदि आप किसी प्रतियोगी परीक्षा का एग्जाम देने, रिजल्ट आना तो आपके फेवर में आएगा। राजनीतिक महत्वाकांक्षा आपकी पूर्ण होगी। सावधानी क्या बरतनी, दिल के बजाय दिमाग से निर्णय लेना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना, आज कपूर का दीपक जलाना आपके लिए अच्छा रहेगा और ओम संग सहस्रान्वेष मंत्र का जप करना आपके लिए बेहतर होगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है हरा और लक मीटर है आपका सात। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपके कार्य क्षेत्र में परिवर्तन होने की संभावना बन रही है। प्रतियोगी परीक्षा में आज आपको सफलता मिलेगी और जो लोग प्रतियोगी परीक्षा देने वाले उसमें उनको सफलता प्राप्त होगी। मान सम्मान मिलेगा, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। आज आपका मनोबल काफी बढ़ा हुआ रहेगा। पिता पुत्र से वैचारिक मतभेद होने की संभावना बन रही है। पत्नी का सुख मिलेगा, मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी और कई महत्वपूर्ण कार्य जो बहुत दिन से चिर प्रतीक्षित होने की संभावना बन रही है। प्रॉपर्टी इत्यादि खरीद सकते हैं, उसका प्रबल योग बन रहा है। रियल एस्टेट माइंस से धन लाभ मिलेगा। जैसे सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट का आयात निर्यात करना चाहते हो तो उसके लिए आपका दिन अच्छा है। शिक्षा के क्षेत्र में अगर कोई भी बड़ा कार्य करते तो आपको लाभ मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखें, ओवर ईटिंग करने से बचें। उपाय क्या करना, गाय को चना गुड़ खिलाना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण।